हरे कृष्णा, आप सभी का श्री रामायण की क्लास में बहुत बहुत स्वागत है। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्दे अहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च। श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं। श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्विताश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्त कांचन गौरांगी श्री राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते कृष्ण गोस्वामी प्रभुपाद हरे कृष्णा। तो अभी हम श्री रामायण को शुरू करने से पहले श्री राम स्तुति करेंगे पहले। श्री रामचंद्र कृपालु भज मन हरन भव भय दारुणं नवकाञ्जलोचन कञ्ज मुख कर कञ्ज पद कञ्जारुणं। श्री राम जय राम। कन्दर्प अगणित अमित छवि।
नवनीलनीरदसुन्दरं पटपीतमानहु तडितरुचिशुचि नौमि जनकसुतावरं। श्रीराम जय राम। भजु दीनबन्धु दिनेश दानवदैत्यवंशनिकन्दनं रघुनन्द आनन्द कन्द कौशल चन्द्र दशरथनन्दनं श्रीराम जय राम। शिरमुकुटकुण्डलतिलकचारु उदार अङ्गविभूषणम् आजानुभुज शरचापधर सङ्ग्रामजित करदूषणं श्रीराम जय राम। इति वदति तुलसीदास शङ्कर शेषमुनिमनरञ्जनं मम हृदय कञ्ज निवास कुरु कामादिखलदलगञ्जनं। श्रीराम जय राम। श्रीराम जय राम। श्री राम जय जय राम। जय श्री राम। तो कल हमने क्या पढ़ा था? कल हमने देखा था कि लक्ष्मण श्री राम के कहने पर सुग्रीव को मिलने जाते हैं और बहुत ही गुस्से से उसके महल में एंटर होते हैं और लक्ष्मण का क्रोध देख के सुग्रीव भय से कांपने लगता है, डर जाता है और वो बताता है कि मैंने उसकी जो पत्नी होती है वो तारा, वो बताती है कि सुग्रीव ने तो पहले से ही जो वानर सेना है उसको बुला रखा है। तो उसके बाद लक्ष्मण जी कुछ शांत होते हैं। तो उसके बाद प्रसन्न लक्ष्मण ने उत्तर दिया, मैं क्रोध के आवेश में था, इसलिए मुझे क्षमा करना। मेरे अनुसार इस समय ही राम से तुम्हारा भेंट करना उचित रहेगा। तुम्हारी निष्कपटता देखकर उनके उत्साह का वर्धन होगा। तब सुग्रीव ने हनुमान को आज्ञा दी, हिमालय, महेंद्र, मंदर और कैलाश पर्वतों से सभी वानरों को बुलवा लो। उन सभी वानरों को सचेत करो जिनका झुकाव इंद्रिय तुष्टि की ओर है और जो आलसी हैं। उनसे कहो कि दस दिनों की समय सीमा के भीतर जो इस आज्ञा का अनुशीलन नहीं करेगा उसका वध कर दिया जाएगा। हनुमान ने तुरंत सभी दिशाओं में वानर प्रमुखों को भेज दिया। उसी समय लाखों वानर किष्किंधा आने लगे और सुग्रीव के समक्ष उपस्थित हुए। तत्पश्चात लक्ष्मण के सुग्रीव से पुनः निवेदन किया कि वह राम से भेंट करने चले। सुग्रीव की पालकी लाई गई, जिस पर वह और लक्ष्मण बैठकर असंख्य वानरों सहित राम से मिलने चले।
तत्पश्चात लक्ष्मण एवं सुग्रीव राम के समक्ष करबद्ध खड़े हो गए, हाथ जोड़ के खड़े हो गए तथा राम ने प्रसन्न होकर वानर सेना की ओर देखा। तब सुग्रीव से, सुग्रीव ने स्वयं को राम के चरण कमलों में पूर्ण रूप से समर्पित करते हुए उन्हें दंडवत प्रणाम किया। राम ने कृपा पूर्वक सुग्रीव को उठाकर उसका आलिंगन किया। सुग्रीव की पूर्व असावधानी के प्रति राम को राम में क्रोध का भाव नहीं था। वानर राज को आसन प्रदान करने के पश्चात राम ने सुग्रीव को राजा के कर्तव्यों के विषय में बताया। एक राजा को धर्म, अर्थ एवं काम के लिए उपयुक्त समय की पहचान होनी चाहिए और तद अनुसार जीवन का सुख भोगना चाहिए। राजा को वैदिक नियमों का त्याग कर केवल अति भोग में निमग्न नहीं होना चाहिए, अन्यथा वह पतित समझा जाता है। सुग्रीव अब समझ सुग्रीव अब समझ आ गया कि तुम सीता की खोज के लिए प्रयास प्रारंभ करो, जैसे कि तुम्हें प्रतिज्ञा की है। सुग्रीव ने कहा, हे राम, धैर्य धरिए, मैं तथा यहाँ आए हुए सभी वानर आपकी सहायता करने के इच्छुक हैं। राम ने पुनः सुग्रीव का आलिंगन कर अपनी मित्रता को सुदृढ़ किया। सुग्रीव की आज्ञा के उत्तर में किष्किंधा ने किष्किंधा में आकर एकत्रित होने वाले वानरों के विशाल समूहों के कारण समूचा वातावरण धूल धूसरित हो गया। धूल के बादलों से संपूर्ण आकाश आच्छादित हो गया, जिससे सूर्य भी अदृश्य हो गया। वानरों के सभी प्रमुख और ऋक्षराज जामवान लाखों अनुयायियों सहित सुग्रीव के समक्ष उपस्थित हुए। आसपास के वन तथा पर्वतीय क्षेत्र पूर्ण रूप से वानरों से भर गए। वानरों के विभिन्न दलों की ओर संकेत करते हुए सुग्रीव ने राम से कहा, मेरे स्वामी, इन वानर योद्धाओं को आप अपनी ही सेना समझे। अब आप जैसे उचित समझें वैसे इन्हें आज्ञा दें। राम ने कहा, हमारा प्रथम उद्देश्य रावण के निवास का पता लगाना है तथा यह निश्चित करना है कि सीता जीवित है या नहीं। प्रिय सुग्रीव, तुम्हें खोज करने वाले दलों को की व्यवस्था करनी चाहिए। सीता का पता लगन, लगने के पश्चात मैं उचित आज्ञा दूँगा। सुग्रीव ने तुरंत वानर राज विंद को बुलाकर आज्ञा दी, मैं चाहता हूँ कि तुम और तुम्हारे सैनिक सात सागरों एवं सात द्वीपों सहित पूर्व दिशा की ओर जाकर प्रत्येक स्थान पर खोज करो। क्षीर सागर के पार एक मीठे जल का सागर है, जहाँ धरती के भीतर ज्वाला है। मीठे जल के सागर के पूर्वी तट से तेरह योजन दूर जातरू जात जात रूप शिला नामक एक पर्वत है, जो स्वर्ण पत्थरों से निर्मित है। वहीं पर भगवान अनंत शेष का निवास है, जिनके सहारे यह समूची पृथ्वी अवलंबित है। यह पूर्वी भाग की बाह्य सीमा है। इस समूचे क्षेत्र में खोज करने के लिए मैं तुम्हें एक मास का समय देता हूँ। इस अवधि के उपरांत आने वाले को राज आज्ञा की अवहेलना करने के दोष में मृत्यु दंड दिया जाएगा।
इसके पश्चात सुग्रीव ने अंगद, नील, हनुमान, जामवान, मैंद, द्विविद तथा अन्यों को वाली के पुत्र के नेतृत्व में, वाली वाली का पुत्र कौन है? अंगद। वाली के पुत्र के नेतृत्व में दक्षिण की ओर भेजा। दक्षिण क्षेत्र का वर्णन करने के पश्चात सुग्रीव ने वानरों को समझाया, खारे सागर के उत्तरी तट से सौ योजन दूर एक द्वीप है, मुझे लगता है वहीं रावण का निवास स्थान है। यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं? यहाँ पे लंका की बात कर रहे हैं। दक्षिण में और आगे रसातल की राजधानी भोगवती है, जो वासुकी के अधीन है। ऋषभ पर्वतों के आगे जो भूमंडल के अधिकतम दूरी की सीमा को निर्धारित करता है, यमराज का निवास है। पितृलोक या उसके पार मत खोजना, क्योंकि वहाँ पृथ्वी का कोई प्राणी नहीं जा सकता। सुषेण एवं उसके अनुयायियों को सुग्रीव ने पश्चिम की ओर भेजा। उसने उनको निर्देश दिया, खारे सागर के मध्य में नरकासुर की नगरी प्राग ज्योतिषपुर है और पश्चिम सीमा वहाँ है जहाँ सूर्य अस्त होता है। उसके पार अस्तित्व की कोई सूचना नहीं है, अतः तुम्हें वहाँ जाने की आवश्यकता नहीं है। अंत में शतबली को उत्तर दिशा की ओर भेजते हुए सुग्रीव ने बताया, तुम पहले मलेच्छों के देश से होते हुए हिमालय की ओर जाओगे। इन पर्वतों से 800 मील की दूरी तक निर्जन स्थल है। उसके पश्चात कैलाश पर्वत है जो कुबेर का निवास है। कैलाश पर्वत के पश्चात कौन क्रौंच पर्वत आता है और फिर उत्तर कुरु का क्षेत्र आता है। अंत में खारे जल वाला उत्तरी सागर है जिसके मध्य में सोमगिरी नामक स्वर्ण पर्वत है। वहाँ भगवान विष्णु, ब्रह्मा और शिव का निवास है। उस पर्वत को देखकर तुम लौट आना, क्योंकि उसके पार जाना संभव नहीं है। सुग्रीव हनुमान को सीता की खोज करने के लिए सबसे योग्य समझते हैं। उनके उत्साहवर्धन के लिए सुग्रीव ने कहा, हनुमान, सभी वानरों में तुम विशेष रूप से शक्तिशाली हो। पृथ्वी, आकाश, स्वर्ग और अधोलोक में भी तुम्हारे कार्य में कोई विघ्न उत्पन्न नहीं कर सकता है। तुम्हारे भीतर अति मानवीय शक्ति के अतिरिक्त साहस, बुद्धि एवं सूझबूझ भी है। अतएव सीता की खोज में मुझे विशेष रूप से तुम्हारे सफल होने का पूर्ण सफल होने की पूर्ण आशा है। इन वचनों को सुनकर तथा हनुमान का आत्मविश्वास देखकर राम को भी विश्वास होने लगा कि हनुमान उनकी प्रिय पत्नी का पता लगा सकेंगे। हनुमान को अपनी अंगूठी देते हुए उन्होंने कहा, इस अंगूठी पर मेरा नाम अंकित है। जब तुम सीता का पता कर लोगे तब उसे यह अंगूठी दे देना। उसे विश्वास हो जाएगा कि तुम मेरे ही दूत हो। प्रिय हनुमान, मुझे पूर्ण विश्वास है कि तुम मेरी ओर से यह महत्वपूर्ण कार्य करने में सफल होगे।
तो देखिए यहाँ पे भगवान श्री राम का नाम लिखा हुआ है अंगूठी पे और आपको पता होगा कि पहले आज से पचास साठ साल पहले जो है लोग जब भी शादी करते थे तो जब भी लोग अंगूठियाँ बनवाते थे जेंट्स तो उन पे ज़्यादातर वो अपना नाम लिखवाते थे। आज भी मतलब आज से चालीस पचास साल पहले ये रीत थी क्योंकि हम रामायण से प्रभावित थे। लेकिन ज्यों ज्यों कलयुग का प्रभाव बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे ये जो रामायण की बातें हैं वो ख़त्म होती जा रही हैं। अंगूठी लेकर हनुमान ने उसे माथे से लगाया और राम के चरण स्पर्श किए। फिर वह चल पड़ा और अन्य वानर सेना के लिए पृथ्वी की छानबीन करने लगा। आगामी मास तक राम एवं लक्ष्मण पर्वत की गुफा में ही निवास करते रहे। वानरों के चले जाने के पश्चात राम ने सुग्रीव से पूछा, तुम्हें पृथ्वी के भूगोल का इतना विस्तृत ज्ञान कैसे है? आपको भी लगा होगा कि बड़ा विस्तृत ज्ञान है, सुग्रीव को बड़ा इंटेलिजेंट है। तो सुग्रीव ने उत्तर दिया, वाली के किष्किंधा लौट आने पर और स्वेच्छा से मेरे द्वारा उसे राज्य समर्पित करने पर भी उसने मुझे राज से निष्कासित कर दिया, परंतु उसका क्रोध शांत नहीं हुआ तथा वह मेरा पीछा करता रहा। इस प्रकार अपने भाई के भय के कारण मैं लगातार समूची पृथ्वी पर शरण ढूंढता रहा। अंत में कुछ समय के पश्चात हनुमान ने मुझे मतंग ऋषि के शाप की बात बताई और तब मैंने मतंग ऋषि के आश्रम में शरण ली। इसका मतलब सुग्रीव जो हैं वो पूरी धरती घूमे हुए थे। दिन के समय वानर सीता की खोज करने के लिए निर्दिष्ट क्षेत्रों में चले जाते तथा रात्रि के समय विश्राम करने के लिए पुनः एकत्रित हो जाते। एक मास के व्यतीत होने के पूर्व ही विनत, शतबली और सुषेन अपने अपने क्षेत्रों में छानबीन करके लौट आए। विषाद युक्त मुख लिए हुए उन्होंने सुग्रीव को सूचित किया कि उन्हें सीता का कोई पता नहीं चला। मतलब जो ईस्ट, वेस्ट और नॉर्थ वाले जो थे वो सभी वापिस आ गए। जब वानर आकर अपने अनुभवों का वर्णन करने लगे तब सुग्रीव राम के निकट बैठे थे। सभी की आशा अब केवल हनुमान पर टिकी हुई थी। अंगद के नेतृत्व वाला दल संपूर्ण विंध्य पर्वत श्रेणी की छानबीन करने के पश्चात भूख और प्यास से व्याकुल हो उठा, क्योंकि उस क्षेत्र में कहीं भी जल नहीं था। तब वानर उस पर्वत को छोड़कर निकट स्थित वन में चले गए, जहाँ के वृक्षों में पत्तियाँ तक नहीं थीं। फलों व पुष्पों का तो कहना ही क्या। चूँकि उस क्षेत्र के सभी जल स्रोत सूख गए थे, वह क्षेत्र पूर्ण रूप से पशु पक्षी विहीन हो गया था। किसी समय उस वन में कंदु ऋषि रहा करते थे। दुर्भाग्यवश कंदु ऋषि के पुत्र की दस वर्ष की अल्पायु में मृत्यु हो गई, जिसके कारण ऋषि ने क्रोधवश उस समूचे वन को मनुष्यों एवं पशुओं के निवास हेतु अनुपयुक्त बन जाने का शाप दे दिया। उस निर्जन वन में घूमते हुए वानरों का सामना एक भयंकर राक्षस से हुआ। यद्यपि वह दैत्य देवताओं से पर्याप्त वरदान के कारण निर्भय था, किंतु अंगद ने उसको रावण समझकर उसका वध कर दिया। किंतु समूचा क्षेत्र खोज लेने पर भी अंगद के दल को सीता के विषय में कुछ भी पता नहीं चल पाया और वे निराश हो गए। समय शीघ्र ही व्यतीत हो गया। अंगद ने वानरों से विंध्य पर्वत श्रेणी के आसपास सीता को खोजते रहने के लिए कहा, किंतु इस बीच एक मास की नियत अवधि समाप्त होने को थी। भूख और प्यास से संतप्त वानर पेयजल खोजने लगे। पेयजल मतलब पीने वाला पानी। तब अंगद और तार ने एक गुफा देखी जहाँ आर्द्र विसर्पी पौधे एवं जल पक्षियों का समूह दिखाई पड़ा। वे जल की आशा में शीघ्र उस गुफा की ओर चल पड़े। वह गुफा अत्यंत गहन और अंधेरी थी। प्रत्येक ने एक दूसरे का हाथ पकड़कर सावधानी पूर्वक उसमें प्रवेश किया। आठ मील तक की दूरी पर जाने पर वानरों ने भीतर सुदूर प्रकाश देखा और आगे जाने पर उन्हें सुनहरे वृक्षों की एक वाटिका दिखाई दी। शीघ्र ही वे स्वर्ण महलों, सुंदर जलाशयों एवं उद्यानों के निकट पहुँचे। इस दिव्य वाटिकों में वाटिका में वानरों ने काली मृग त्वचा धारण किए हुए एक योगिनी स्त्री को देखा, जिसके मुख पर आध्यात्मिक तेज था। हनुमान उसके पास गए और हाथ जोड़कर बोले, कृपया आप हमें बताएँ कि आप कौन हैं और यह गुफा किसकी है? यहाँ सब कुछ स्वर्णिम क्यों प्रतीत हो रहा है? हम सब बहुत थके हुए और प्यासे हैं। हम दीर्घकाल से जल विहीन क्षेत्रों में विचरण कर रहे हैं। उसी स्त्री ने बताया, मैं मेरु पर्वत के रक्षक देवता मेरु सावर्णी की पुत्री स्वयं प्रभा हूँ। मैं हेमा नामक अप्सरा की सखी हूँ और यहाँ मैं एक कुटिया, इस कुटिया की रखवाली करती हूँ। ऋक्ष बिल नामक यह गुफा मैं दानव द्वारा निर्मित है। यह तपस्या करने के पश्चात मैं दानव को भगवान ब्रह्मा से वरदान प्राप्त हुआ था, जिसके कारण उसे शुक्र को ज्ञात सभी दिव्य शक्तियाँ प्राप्त हो गई। उसके पश्चात मैं दानव यही निवास करने लगा। तत्पश्चात जब वह हेमा के प्रति आसक्त हो गया, तब इंद्र ने अपने वज्र से उसे इस क्षेत्र में भगा दिया। तब ब्रह्मा जी ने यह गुफा हेमा को दे दी। कृपया आप इसे अपने घर के समान समझें और इस दुर्गम क्षेत्र में अपने आने का कारण बताएँ। वैदिक रीति के अनुसार व्यक्ति को अपने अतिथि का सदैव सत्कार करना चाहिए। उसे बैठने हेतु यथोचित आसन प्रदान करके जलपान की व्यवस्था करनी चाहिए और तब उनका कुशल मंगल पूछना चाहिए। यजमान निर्धन हो तब भी उसे कम से कम स्वच्छ आसन एवं पेयजल अवश्य ही देना चाहिए। इतने सुंदर वातावरण में एक अतिथि अवश्य ही शांति और प्रसन्नता का अनुभव करेगा। इस प्रकार से स्वयं प्रभा ने आगंतुकों का स्नेहपूर्वक स्वागत किया। स्वयं प्रभा द्वारा सत्कार किए जाने के पश्चात हनुमान ने राम के वन में भेजे जाने तथा सीता के अपहरण तथा उनकी खोज में सबके वहाँ आने के कारण से संबंधित पूरी कथा सुनाई। फिर हनुमान ने कहा, आपके द्वारा किए गए सत्कार के लिए केवल धन्यवाद देना ही समुचित न होगा। क्या हमारे योग्य कोई सेवा है जो हम आपके लिए कर सकें? स्वयं प्रभा ने बताया, तपस्या में संलग्न होने के कारण मैं किसी अन्य से सेवा स्वीकार नहीं करती। तब हनुमान ने आगे बताया, हमारे स्वामी वानर राज सुग्रीव ने हमें सीता की खोज के लिए एक मास का समय दिया है। वह समय पहले ही बीत चुका है, अतएव हम सभी अत्यंत निराश हैं। क्या आप हमारी सहायता के लिए कोई उपाय कर सकती हैं? स्वयं प्रभा ने बताया, इस गुफा में प्रवेश करने वालों का जीवित अवस्था में बाहर निकल पाना लगभग असंभव है, किंतु मैं अपनी दिव्य शक्तियों के उपयोग से तुम्हारी सहायता करूँगी, किंतु तुम सबको अपने नेत्र बंद करने होंगे, क्योंकि खुले नेत्रों से कोई भी यहाँ से नहीं जा सकता है। उसके पश्चात सभी वानरों ने अपनी आँखें बंद कर ली। अकस्मात उन्हें ऐसा अनुभव हुआ कि वे गुफा से बाहर निकल गए हैं। अंत में जब उन्होंने अपनी आँखें खोली तब पाया कि वे गुफ, सभी गुफा के बाहर हैं। उन्होंने अपने आसपास हरे भरे वृक्षों को देखा। प्रत्यक्ष रूप से वसंत का आगमन हो चुका था। वानरों को यह सोचकर निराशा हुई कि इतना समय कैसे व्यतीत हो गया। तब अंगद ने सुझाव दिया, हम सबको यहाँ बैठकर आमरण उपवास कर लेना चाहिए, क्योंकि अपने निर्दिष्ट कार्य को असफल, कार्य में असफल होने की त्रुटि के लिए सुग्रीव द्वारा वध किए जाने की अपेक्षा यही उचित उपाय है। वहाँ एकत्रित सभी वानर इस बात से सहमत हुए कि सीता के विषय में कोई सूचना लिए बिना किष्किंधा लौटने का कोई प्रश्न नहीं है। तब तार ने अपना सुझाव दिया, चलो हम सब चलकर इस दुर्गम गुफा में शरण ले, फिर हमें किसी के द्वारा खोज लिए जाने का भय नहीं रहेगा। अंगद मौन था, मानो इस प्रस्ताव को सहमति दे रहा हो, किंतु हनुमान ने कहा, प्रिय राजकुमार, मैं समझता हूँ कि आप बुद्धि की आठ विशेषताओं से संपन्न हैं। दूसरों के कथन को सुनने की अभिलाषा, उसे सुनने की क्षमता, उसका तात्पर्य समझने की योग्यता, तीव्र स्मरण शक्ति, उस कथन के पक्ष में तर्क करने की क्षमता, उस कथन के विपक्ष में तर्क करने की क्षमता, उस कथन का मर्म जानने की दृष्टि तथा सुबुद्धि, ये सब आप में विद्यमान है। तो यहाँ पे हनुमान जी ने हमें बताया कि बुद्धि की आठ विशेषताएँ कौन-कौन सी होती हैं। अगर हम किसी को बुद्धिमान कहते हैं तो उसमें ये आठ विशेषताएँ होनी चाहिए। हे अंगद, आप चार प्रकार के राजनीतिक उपायों को प्रयुक्त करने में भी प्रवीण हैं। अब यहाँ पे चार प्रकार के राजनीतिक उपाय बता रहे हैं। प्रत्यायान अथवा सुलह, उपहार अथवा आनंद, शत्रु में आपस में मतभेद उत्पन्न करना और आवश्यकता होने पर हिंसा या बल का उपयोग करना। इन सभी के अतिरिक्त आप उन चौदह विशिष्टताओं से भी संपन्न हैं जो किसी महान व्यक्ति को चित्रित करती हैं। समय और स्थिति का ज्ञान, दृढ़ता तथा शारीरिक क्लेशों को सहन करने की योग्यता, सभी विषयों का ज्ञान, दक्षता, पौरुष, रहस्यों की को गुप्त रखने की योग्यता, स्थिरता, वीरता, शत्रु की तुलना में अपनी शक्ति के आकलन की क्षमता, अन्यों द्वारा की गई सेवा की सराहना, शरणागतों के प्रति करुणा, अधर्म होने पर रोष तथा कार्य में तत्परता। इस प्रकार से हनुमान ने अंगद की प्रशंसा करके प्रथम राजनीतिक उपाय को प्रयुक्त किया। तब उन्होंने वानरों के मध्य इस विषय पर मतभेद उत्पन्न किया कि अब उन्हें क्या करना चाहिए। ऐसा करके उन्होंने तीसरे राजनीतिक साधन का उपयोग किया। अंत में हनुमान ने अंगद की यह कहकर भर्त्सना की, यदि आप अपनी इस मूर्खतापूर्ण योजना को अंगीकार करना चाहते हो तो इसी गुफा में रहो जहाँ शीघ्र ही विनाश होने वाला है। ऐसी स्थिति में अन्य वानरों का भी आपके ऊपर से विश्वास उठ जाएगा। इसके अतिरिक्त लक्ष्मण आपका पता लगाकर गुफा सहित आपका और अन्य वानरों का नाश कर देंगे। किंतु यदि आप किष्किंधा जाओगे तो सुग्रीव अवश्य आपको क्षमा कर देंगे। आप उनके एकमात्र पुत्र हो जिसे वे भविष्य में राज सिंहासन सौंपने वाले हैं। अंगद ने हनुमान का विरोध किया और कहने लगे, तुम सुग्रीव से अधिक आशा कर रहे हो और भूल गए हो कि वे अपने अग्रज की पत्नी का उपभोग कर रहे हैं। सुग्रीव ने जानबूझकर राम की सहायता करने के वचन की अवहेलना की और लक्ष्मण द्वारा धमकाए जाने पर ही कार्य आरंभ किया। अतएव जिनकी इच्छा है वे घर लौट जाएँ, किंतु मैं तो मृत्यु आने पर तक यहीं भूखा प्यासा पड़ा रहूँगा। तो अंगद ने बोला कि मैं वापस घर जाने वाला नहीं हूँ। ऐसा कहकर अंगद कुश की घास पर बैठ गए और विलाप करने लगे। अन्य वानर भी उसी प्रकार से प्राण त्याग देने का निर्णय करके उसे घेर कर खड़े हो गए। तभी जटायु का अग्रज बड़ा भाई संपाति अपनी गुफा से निकला और उसने पर्वत की चोटी पर स्थित एक स्थान से सभी वानरों को देखा। अंत अत्यंत प्रसन्न होकर उसने ऊँचे स्वर में अपने आप से कहा, विधाता की कृपा से दीर्घकाल के पश्चात मुझे भोजन प्राप्त हुआ है। जब ये वानर भूख से तड़प कर मर जाएँगे तब मैं एक एक करके इनका भक्षण करूँगा। क्योंकि गिद्ध क्या होता है, मरे हुए जानवर को खाता है, जीते जी जानवर को नहीं खाता। यह सुनकर अंगद क्रोधित हो गया। उसने हनुमान से कहा, हमें कैसे दुर्भाग्य का सामना करना पड़ रहा है। यह सब उस दुष्ट कैकेयी की करनी है। सर्वप्रथम वह महात्मा जटायु के विनाश, फिर वाली की मृत्यु और अब उसी प्रकार से हमारी मृत्यु का भी कारण बनेगी।
पहली बार संपाति ने जटायु की मृत्यु के विषय में सुना, अतएव उसने निवेदन किया, कृपया आप मेरे अनुज की मृत्यु के विषय में मुझे सब कुछ बताएँ। आप सबके मुख से जटायु के नाम का गुणगान सुनकर मुझे अत्यंत प्रसन्नता हुई। यद्यपि उसकी मृत्यु के विषय में सुनकर मैं दुखी हूँ। हे वानर श्रेष्ठ, मैं आपसे सहायता की याचना करता हूँ। बहुत पहले सूर्य की किरणों से मेरे पंख जल गए थे और अब मैं उड़ नहीं सकता हूँ। क्या आप इस पर्वत की चोटी से नीचे आने में मेरी सहायता करेंगे? चूँकि कुछ ही क्षण पहले संपाति ने वानरों के भक्षण की इच्छा व्यक्त की थी, अतः उसकी बातों पर विश्वास करने के लिए वानर तैयार नहीं हुए। किंतु उन्होंने विचार किया, उपवास करके भी हम मरने ही वाले हैं, अतः यदि यह विशालकाय गिद्ध हमें जीवित भी खा जाता है तब इसका अर्थ यही हुआ कि हमारी पीड़ा का शीघ्र अंत हो जाएगा। वानरों ने संपाति को पर्वत की चोटी से नीचे आने में सहायता की। नीचे आते समय अंगद ने राम के वनवास जाने से लेकर जटायु के वीरतापूर्वक बलिदान की कथा उसे सुनाई। तब संपाति ने भी रुंधे स्वर से अपने विषय में बताया, बहुत समय पहले मैंने और जटायु ने अपने पराक्रम का आकलन करने के लिए स्वर्ग के राजा को ललकारा। आकाश में ऊँचे उड़ते हुए हम स्वर्ग लोक तक पहुँच गए और हमने युद्ध में इंद्र को पराजित किया। तब अभिमान में आकर हमने ऊपर जाने का निर्णय किया। तत्पश्चात सूर्य के निकट जाते ही जटायु ताप से अचेत होने लगा। उसे बचाने के लिए मैंने उसके ऊपर अपने पंख फैलाए। ऐसा करते हुए मेरे पंख जल गए और मैं विंध्य पर्वत पर गिर पड़ा। तब अंगद ने हस्तक्षेप किया और कहा, यदि आप वास्तव में जटायु के अग्रज और हमारे शुभ चिंतक हैं, तब हमें रावण के निवास का के विषय में सूचना दें। संपाति ने उत्तर दिया, मैं अत्यंत वृद्ध हो गया हूँ और मेरे पंख जल गए हैं, अतएव मैं शारीरिक रूप से भगवान राम की सेवा करने में असमर्थ हूँ, किंतु मैं अपनी वाणी की शक्ति से ऐसा अवश्य कर सकता हूँ। मुझे बताया गया है कि रावण एक युवती का अपहरण करके ले जा रहा था और उसने राम राम चिल्लाते हुए अपने कुछ आभूषण भूमि पर गिराए थे। मैं जानता हूँ कि रावण राक्षसों का राजा है और उसका राज्य लंका राज्य लंका दक्षिणी तट से एक सौ योजन दूर एक द्वीप पर स्थित है। विनता का वंशज होने के कारण मैं एक सौ योजन से भी दूर देख सकता हूँ। तो जो गिद्ध होते हैं वो कितनी दूर देख सकते हैं? सौ योजन तक देख सकते हैं। अतएव मैं यहीं से उस स्वर्ण नगरी में, स्वर्ण नगरी को देख सकता हूँ। मेरे प्रिय वानरों, तुम लंका जाकर राक्षसनियों द्वारा घिरी सीता को देख सकोगे। अब कृपया मेरा एक कार्य कर दो, मुझे उस सागर तक ले चलो ताकि मैं अपने मृत भाई की आत्मा को जल अर्पण कर सकूँ। वानर सीता के विषय में जानकर अत्यंत प्रसन्न हुए। अतएव अपने आमरण उपवास करने की प्रतिज्ञा छोड़कर वे संपाति को सागर तक ले गए और वे फिर शीघ्र लौट आए। तब जामवान ने उनसे पूछा, आपको यह कैसे पता चला कि सीता का अपहरण रावण ने किया है? संपाति ने बताया, पंख जल जाने के पश्चात जब वह विंध्य पर्वत पर गिर गया था, तब मेरा पुत्र सुपार्श्व मेरी सेवा करने लगा और वही मेरे लिए भोजन लेकर आता। एक बार जब मुझे भूख लगी थी और सुपार्श्व भोजन लिए बिना ही घर लौटा, तब मैंने उसकी निंदा की। तब मेरे पुत्र ने मुझे बताया, आज जब मैं मांस की खोज में था, तब मैंने आकाश मार्ग से जाते हुए एक विशाल राक्षस को देखा जो एक युवा स्त्री को लिए जा रहा था। मैं उन दोनों को ही अप, आपके भोजन के लिए लाना चाहता था, किंतु उस राक्षस ने मैत्रीपूर्ण वचन कहे और मुझसे वहाँ से जाने की अनुमति मांगी। मैं उसके आग्रह को ठुकरा ना सका। उसके पश्चात सिद्ध लोक के निवासियों ने आकर मुझे बताया कि वह रावण था और यह मेरा सौभाग्य था कि उस राक्षस ने मेरा वध नहीं किया। संपाति ने देखा कि अब वानरों को उसकी मित्रता पर विश्वास हो गया है। वह अपने जीवन की कथा आगे सुनाने लगा। तब विंध्य पर्वत पर गिरने के पश्चात मैं छह दिनों तक अचेत रहा। चेतना आने पर मैं निकट ही निवास करने वाले निशाकर नाम के एक महान ऋषि के पास गया, जिनसे मैं और मेरे भाई परिचित थे। ऋषि से मिलने पर उन्होंने मुझसे पूछा कि मेरे पंख कैसे जल गए हैं। तब मैंने उन्हें सारी घटना बताई। मैंने उन्हें बताया कि आकाश से गिरने और अपने भाई की कोई सूचना न पाने के कारण मैंने पर्वत शिखर से कूदकर आत्महत्या करने का निश्चय किया है। जब मैं वहाँ खड़ा खड़ा अपने नेत्रों से आँसू बहा रहा था, निशाकर ऋषि ने कहा, निराश ना हो, क्योंकि मैं तुम्हें तुम्हें यह वरदान देता हूँ कि जब भविष्य में एक दिन तुम सीता के विषय में वानरों को सूचना दोगे, तब तुम्हारे पंख पुनः निकल आएँगे और उनमें नई शक्ति का संचार होगा। ऐसा कहकर मुनि निशाकर अपनी कुटिया में चले गए और मैं शनैः शनैः सरकता हुआ अपने आश्रय विंध्य पर्वत लौट आया। तब से तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहा हूँ। पाँच सॉरी आठ हजार वर्ष व्यतीत होने पर निशाकर ऋषि अपना देह त्याग दिया। उनकी अनुपस्थिति में मुझे उनके वचन की सत्यता पर संदेह होने लगा। संपाति द्वारा वानरों से ऐसा कहे जाने के पश्चात उनके शरीर पर एक जोड़ा पंख उग आए और उसे लगा कि उसके शरीर में युवा शक्ति का संचार हो गया है। अत्यंत प्रसन्न होकर संपाति ने वानरों को प्रोत्साहित किया कि वे सीता की खोज जारी रखें। संपाति जब आकाश में उड़ गया तब वानर एक नई आशा लेकर दक्षिण की ओर चल दिए। किंतु जब वानर सागर के तट पर पहुँचे तब उनका विस्तार उसका विस्तार देखकर उदास हो गए, क्योंकि उन्हें ऐसा लगा कि वे सागर पार करके लंका नहीं जा पाएँगे।
अंगद ने वानरों को प्रोत्साहित करते हुए कहा, निराशा व्यर्थ है, क्योंकि इससे कभी कोई कार्य फलित नहीं हुआ है। यह विषैले सर्प के समान घातक है। अब जो रावण के चंगुल से सीता को मुक्त करने के लिए सौ योजन की दूरी तक कूद सकता है, वह कृपया आगे आ जाए, ताकि हम सभी को सुग्रीव के क्रोध से मुक्ति मिल सके। कोई उत्तर ना मिलने पर अंगद प्रत्येक के निकट जाकर व्यक्तिगत रूप से प्रश्न करने लगे कि कौन इतनी कितनी दूरी तक छलांग लगा सकता है। कुछ वानरों ने दस, बीस, तीस, चालीस या पचास योजन तक की दूरी बताई। मैंद ने बताया कि वह साठ योजन की दूरी तक कूद सकता है और द्विविद ने सत्तर योजन की दूरी तक कूदने की बात कही। सुषेण ने बताया कि वह अस्सी योजन तक की दूरी सरलता से तय कर सकता है, जबकि जामवान ने कहा, पहले तो मुझमें असीमित दूरी तक कूद जाने की क्षमता थी, किंतु अपने जीवन के अंतिम समय में अब मैं नब्बे योजन तक की दूरी तक कूद सकता हूँ। बहुत पहले जब भगवान वामन ने तीन विशाल पग में संपूर्ण ब्रह्मांड को अपने अधीन किया था, तब मैंने उनकी परिक्रमा की थी। दुर्भाग्यवश मैं सीता की रक्षा हेतु कूद कर लंका जा पाने में असमर्थ हूँ। अंत में अंगद ने कहा, मैं संभवतः सौ योजन की दूरी तक कूद सकूँ, किंतु मैं मुझे संदेह है कि लौटते समय मैं दूसरी बार इतनी दूरी तक कूद सकूँगा। जामवान ने कहा, मुझे विश्वास है कि तुम अपने पराक्रम से एक हज़ार योजन की दूरी तक कूद सकते हो, किंतु तुम इस अभियान के कर्णधार हो और यह उचित नहीं होगा कि तुम स्वयं ऐसा करो। मेरे राजकुमार, इसलिए इस कार्य को संपन्न करने का आदेश तुम किसी और को दो। अंगद ने उत्तर दिया, प्रमुख होने का महत्व नगण्य नहीं है। मतलब मैं कुछ ना करूँ, ये मतलब थोड़ी ना है। यदि मैं स्वयं या अन्य कोई लंका नहीं जा पाता है, तब एक ही उपाय है कि हम मृत्यु आने तक यहाँ भूखे रहें। अतः हे जामवान, आप ही कोई उपाय सुझाएँ जिससे हम सागर पार कर सकें और सुग्रीव के क्रोध को, क्रोध से स्वयं को बचा सकें। तब जामवान ने कहा, चिंता मत करो, क्योंकि मैं किसी ऐसे व्यक्ति से निवेदन करूँगा जो निश्चय ही इस दुष्कर कार्य को कर पाएगा। हे हनुमान, तुम भगवान विष्णु के वाहन गरुड़ के समतुल्य हो। तुम मौन क्यों हो? कृपया यह प्रसंग सुने जिनमें मैं वानर श्रेष्ठ की गौरव गाथा का वर्णन करता हूँ। बहुत समय पहले पुंजिक स्थली नामक की किसी श्रेष्ठ अप्सरा को एक ऋषि ने शाप दिया और इस प्रकार उसका जन्म वानर राज कुंजर की पुत्री अंजना के रूप में हुआ। यौवन अवस्था प्राप्त करने पर अंजना ने अतुलनीय सौंदर्य प्राप्त किया और वह अपना स्वरूप इच्छा अनुरूप परिवर्तित कर सकती थी।
एक बार वानर प्रमुख केसरी के साथ विवाह होने के पश्चात अंजना ने मानव रूप धारण किया और वह पर्वतों के मध्य घूमने लगी। सुंदर अंजना को देखकर वायुदेव मोहित हो गए और वायु ने वेग से उसे निर्वस्त्र कर दिया। जब वायु ने अंजना की गोल एवं एक दूसरे को स्पर्श करती हुई दोनों जांघें, उन्नत स्तन एवं अन्य स्त्रीयोचित आकर्षणों को देखा, तब यौन वासना से वशीभूत होकर वायु ने बलपूर्वक उसका आलिंगन कर लिया। इस प्रकार से अदृश्य आक्रमणकर्ता को देख पाने में असमर्थ अंजना चिल्ला उठी, यह कौन है जो मेरे एक ही पति को स्वीकार करने की प्रतिज्ञा को तोड़ना चाहता है? वायुदेव ने उत्तर दिया, मैं वायुदेव हूँ। मैंने शारीरिक रूप से तुम्हारी पवित्रता को भंग नहीं किया है, क्योंकि मैंने मानसिक रूप से तुम्हारे भीतर प्रवेश किया है। मेरी कृपा से तुम्हें एक ऐसा पराक्रमी पुत्र उत्पन्न होगा जो इच्छा अनुसार अपना विस्तार करने में मेरे समान होगा। वायुदेव के वचन सुनकर अंजना प्रसन्न हुई और शीघ्र ही उसने पर्वत की कंदरा में हनुमान को जन्म दिया। अगले दिन प्रातःकाल जब हनुमान ने उगते हुए सूर्य को देखा, तब उसने सूर्य को कोई देदीप्यमान फल समझा। उसे प्राप्त करने की इच्छा से वह तीन हजार योजन की दूरी तक आकाश में कूदा, किंतु सूर्य के तेज से वह वापस पृथ्वी पर आ गया। बिना किसी हानि के हनुमान ने पुनः छलांग लगाई, किंतु इस बार वह वानर के हठ को देखकर इंद्र को क्रोध आ गया और उन्होंने अपना वज्र फेंका। इस प्रकार स्वर्ग के राजा द्वारा चलाए हुए वज्र के कारण हनुमान पर्वत से जा टकराया और उसकी ठुड्डी का बायां हिस्सा टूट गया। इसी घटना के कारण उनका नाम हनुमान पड़ा, क्योंकि हनुमान का अर्थ होता है वह जिसकी ठुड्डी टूटी हुई है। अपने पुत्र के प्रति इंद्र के क्रोध को देखकर वायुदेव अप्रसन्न हो उठे और तीनों लोकों में वायु को अवरुद्ध करने लगे। यह देखकर देवता चिंतित हो गए। वे ब्रह्मा सहित वायुदेव के निवास पर पहुँचे ताकि वे उन्हें शांत कर सके। वायुदेव को संतुष्ट करने के लिए भगवान ब्रह्मा ने हनुमान को युद्ध में अजय होने का वरदान दिया। इंद्र को यह देखकर आश्चर्य और प्रसन्नता हुई कि उनके वज्र से बालक हनुमान का प्राणांत नहीं हुआ। अतएव उन्होंने हनुमान को यह वरदान दिया कि वह अपनी इच्छा से मृत्यु को प्राप्त करेगा। अंत में जामवान ने कहा, मुझे लगता है कि हनुमान ही हमारा लक्ष्य पूर्ण कर पाने के योग्य है। वास्तव में इतनी छोटी सी छलांग लगाना मेरे लिए पहले साधारण बात थी। जब भगवान त्रिविक्रम ने बलि का राज्य लेने के लिए अपने तीन पग का विस्तार किया, तब उनकी परिक्रमा करने के लिए मैं इक्कीस बार विश्व के चारों ओर मंडराया। जब देवता और दैत्य अमृत निकालना चाहते थे, तब मैंने क्षीर सागर में फेंकी हुई जड़ी बूटियों को अकेले ही एकत्रित किया था।
किंतु अब मैं वृद्ध हो चुका हूँ। अब समय आ गया है कि हनुमान अपने पराक्रम का प्रदर्शन करे। प्रशंसा के इन वचनों को सुनकर हनुमान अत्यंत उत्साहित हो गए। तब वहाँ उपस्थित सभी वानरों को आनंदित करने हेतु हनुमान विशाल रूप धारण करने के लिए अपना विस्तार करने लगे और स्वयं अपने गुणों का वर्णन करने लगे। मैं बिना रुके हुए मेरु पर्वत के चारों ओर एक हजार बार घूम सकता हूँ और सागर के जल के छींटे उड़ाकर पूरे विश्व को जल प्लावित कर सकता हूँ। यदि मैं चाहूँ तो आकाश में उड़ते हुए गरुड़ की एक हजार बार परिक्रमा कर सकता हूँ। मतलब उड़ते हुए पक्षी की एक हजार बार परिक्रमा करना it is not an easy task ठीक है? और समूची लंका को उड़ाकर दूर ले जा सकता हूँ। हनुमान द्वारा स्वयं की प्रशंसा सुनकर सभी वानर उत्साहित हो उठे, किंतु उन्हें परिस्थिति की गंभीरता सूचित करते हुए सभी वानरों ने कहा, तुम्हारे लौटने तक हम सभी यहाँ पर, यहाँ एक पैर पर खड़े रहेंगे। अब हमारा जीवन और सीता की खोज पाने की आशा तुम पर निर्भर है। तब हनुमान ने वानरों को बताया, मैं महेंद्र पर्वत की चोटी से छलांग लगाऊँगा, क्योंकि इसके लिए मुझे पृथ्वी पर जो भारी दबाव डालना होगा, उसको सहने की क्षमता केवल इस पर्वत में है। तब हनुमान चल दिए और क्षण भर में वे शक्तिशाली महेंद्र पर्वत पर जा पहुँचे, जो उनकी उस गौरवमयी छलांग में सहायक हो सकता था। जय श्री राम। तो आज हमने ये जो किष्किंधा कांड था, इसको कंप्लीट कर लिया। कल हम सुंदर कांड पढ़ेंगे। तो सभी एक बार, तीन बार हरे कृष्ण महामंत्र बोलेंगे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा, कृष्ण कृष्ण, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा, कृष्ण कृष्ण, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा, कृष्ण कृष्ण, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे। आप सभी का रामायण की इस कक्षा में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। All glories to Srila Prabhupada. Srila Prabhupada की जय।